दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये बड़े वाला bluetoothspeaker है। इस bluetoothspeaker का चार्जिंग प्रॉब्लम हो गया था, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एक usb cable लगा दिया हूँ इसको चार्ज करने के लिए। तो ऊपर की साइड में देख सकते हैं यहाँ पर जो एक चार्जिंग जैक लगा रहते हैं ये इसका ख़राब हो गया था, इसके अंदर में ये टूट गया था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये चार्जिंग जैक के बदले यहाँ पर usb cable लगा दिया हूँ। ये चार्जिंग Jack Repair करने के बाद भी कुछ दिन चल जाता है, लेकिन फिर से यहाँ से टूट जाता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये जो usb cable है मोबाइल का, इस usb cable को मैंने यहाँ पर अंदर में कनेक्शन कर दिया हूँ। अब ये कभी चार्जिंग प्रॉब्लम नहीं होगा। इस mobile charger के साथ ये डायरेक्ट ऐसे चार्ज होगा। अभी आप लोगों को मैं इसको चेक करके भी दिखाऊंगा ये चार्ज लेता है या नहीं, और उसके बाद आप लोगों को इसका पूरा कनेक्शन करके भी दिखाऊंगा। पहले इसको खोल लेते हैं। अब यहाँ पर चार्जिंग प्रॉब्लम कभी नहीं होगा इस bluetoothspeaker में। तो इस mobile charger को अब मैं पावर सप्लाई दूंगा। यहाँ पर देखना अभी आप लोग रेड लाइट जलेगा, तो देख सकते हैं यहाँ पर रेड लाइट जल गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा रेड लाइट जल रहा है। तो ये bluetoothspeaker ज़रूर चार्ज ले रहा है। mobile charger को मैंने निकाल दिया हो, हाथ में देख सकते हैं मेरे पास, तो ये बंद हो गया है लाइट। तो आप लोग भी इस वीडियो को देख के ये आइडिया को आसानी से यूज़ कर सकते हो। इस mobile charger के द्वारा डायरेक्ट इस bluetoothspeaker को चार्ज कर सकते हो, क्योंकि इस bluetoothspeaker का ज़्यादातर ये चार्जिंग जगह ख़राब हो जाता है। तो इसके अंदर में ये mobile charger की usb cable को आप लोगों को पूरा कनेक्शन करके दिखाऊंगा। पहले इसको खोल लेते हैं, इसके ऊपर में चार स्क्रू लगा रहते हैं, ये सारा स्क्रू को खोल लेते हैं इसके अंदर से। तो यहाँ से मैंने सभी स्क्रू को खोल लिया हूँ, तो देख सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद इसके अंदर में एक पीसीबी लगा रहते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पर सभी कनेक्टर को खोलना है। यहाँ पर दो कनेक्टर लाइट का है, दो कनेक्टर स्पीकर का है, और यहाँ पर ये कनेक्टर बैटरी का है। ये मोटे वाला तार ये बैटरी का कनेक्टर है, तो देख सकते हैं। और उसके बाद ये जो सारा कनेक्टर है, इस सारों को खोलना है। इस सारों कनेक्टर को खोलने से पहले आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना होगा कौन सा कनेक्टर कहाँ पर है। आप लोग यहाँ पर मोबाइल की मदद से फ़ोटो भी कर सकते हो। और उसके बाद इस सर्किट को खोलना होगा। यहाँ पर किनारे में दो स्क्रू है। आप लोगों को इस वीडियो में ये usb cable को इस सर्किट के साथ कनेक्शन करके दिखाऊंगा और आप लोगों को चेक करके भी दिखाऊंगा। और यहाँ से ये पीसीबी को खोलना होगा। यहाँ पर एक वॉल्यूम का कनेक्टर लगा हुआ है, इसको भी खोल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके नीचे में ही चार्जिंग जैक लगा हुआ है। यह चार्जिंग जैक बिल्कुल ख़राब हो गया है, फिर से यहाँ पर यह हिल रहा है। यहाँ पर अच्छी तरह से सोल्डर करने के बाद भी, क्योंकि इसका प्रिंट बहुत लूज है। तो देख सकते हैं यहाँ पर यह चार्जिंग जैक को मैंने पहले से ही रिपेयर किया था, लेकिन ये फिर से ख़राब हो गया है। तो यहाँ से मैं ये चार्जिंग जैक को खोलूँगा सोल्डर करके। तो देख सकते हैं यहाँ से मैंने आसानी से ये चार्जिंग जैक को खोल लिया हूँ। इसका प्रिंट भी पूरा उठ गया है। यहाँ पर ये प्रिंट पूरा उठ गया है, देख सकते हो आप लोग। अब यहाँ पर यह चार्जिंग जैक को सोल्डर नहीं कर सकते हैं, इसीलिए मैं ये आइडिया को यूज़ करूँगा। यहाँ पर mobile charger की usb cable को लगाऊंगा।
तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर तार का कनेक्शन करके भी दिखाऊंगा। तो मेरे हाथ में देख सकते हैं ये usb cable, इसको यहाँ पर मैं काटूंगा। आप लोग अपने हिसाब से इसको काट लेना। तो मैं यहाँ पर थोड़ा लंबा रखने के लिए यहाँ पर काट रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये मोबाइल का पिन को मैंने काट लिया हूँ। और उसके बाद इसके ऊपर की छिलके को हटाना होगा। यहाँ पर अंदर में चार तार लगा रहते हैं। इस चारों तारों मेरे से ये जो रेड और ब्लैक कलर का दो तार है, ये दोनों तार पावर सप्लाई के लिए है, बाकी ये दोनों तार काम का नहीं है। तो देख सकते हैं ये दोनों तार को ही मैं कनेक्शन करूँगा, पॉजिटिव और निगेटिव। ये दोनों तार को ही यहाँ पर सोल्डर करना होगा इस पीसीबी के साथ। तो यहाँ पर मैं इस दोनों तार को यहाँ पर सोल्डर करके दिखाऊंगा कौन सा तार कहाँ पर कनेक्शन करना है। तो अभी आप लोग ध्यान से देखना। सबसे पहले तो इस तार को इसके अंदर में लगाना होगा। तो किनारे की साइड में मैं एक होल करूँगा इस साइड में, इस तार को इसके अंदर में लगाने के लिए। तो सोल्डर आयरन की मदद से मैंने आसानी से होल कर लिया हूँ, देख सकते हैं आप लोग। और उसके बाद इसके अंदर में ये तार को लगाना होगा। ऐसे तार को लगा के पीछे की साइड में एक बांध देना होगा। ये तार खींचने पर भी बाहर नहीं निकलेगा। तो देख सकते हैं ये तार यहाँ पर मैंने लगा दिया हूँ। और उसके बाद ऐसे एक बांध देना है आप लोगों को। अब यहाँ से ये तार खींचने पर भी बाहर नहीं निकलेगा। तो ये दोनों तार को यहाँ पर कनेक्शन करना होगा। तो अभी आप लोग ध्यान से देखना इस पीसीबी में ये रेड और ब्लैक कलर की तार को इस पीसीबी में देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो चार्जिंग जैक का पहले जो यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव था, किनारे में एकदम लेफ्ट वाला ये पॉजिटिव है और किनारे का ये निगेटिव है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये ट्रैक को देख सकते हैं आप लोग, यहाँ यहाँ से ये प्रिंट उठ गया था। तो इसलिए मैंने यहाँ पर स्क्रैच ऊपर की साइड में स्क्रैच करके रंग को लगा दिया हूँ। तो देख सकते हैं पहले आप लोगों को दोनों तार को सोल्डर करके दिखा देते हैं और उसके बाद आप लोगों को मैं एक बार दिखाऊंगा। पहले ये दोनों तार को यहाँ पर सोल्डर कर लेते हैं और उसके बाद आप लोगों को एक बार फिर से चेक करके दिखाऊंगा मैं। तो ये रेड वाली तार पॉजिटिव को मैंने सोल्डर किया हूँ और ये निगेटिव तार को भी सोल्डर कर लेते हैं यहाँ पर। तो देख सकते हैं ये दोनों तार को सोल्डर किया हूँ मैंने। अभी आप लोग ध्यान से देखना, इस चार्जिंग जैक का किनारे में एक पॉजिटिव लेग लगा रहता था, यहाँ पर यहाँ पर ये उठ गया है प्रिंट। तो इसलिए मैंने इस ऊपर की साइड में इस ट्रैक में यहाँ पर सोल्डर किया हूँ। तो देख सकते हैं इस तार को मैंने ब्लेड की मदद से यहाँ पर थोड़ा स्क्रैच करके रेड तार को ज्वाइन किया हूँ और उसके बाद ब्लैक तार को यहाँ पर ज्वाइन किया हूँ। तो आप लोगों को मैंने पूरा दिखा दिया हूँ। आप लोग फिर से यहाँ पर वीडियो को पॉज करके एक बार देख सकते हो। अब यहाँ पर कनेक्टर को लगाना बाकी रह गया है और यहाँ पर दोनों स्क्रू को टाइट करना होगा। ये कनेक्टर को मैंने लगा दिया हूँ और ये किनारे की दोनों स्क्रू को टाइट कर लेते हैं पहले और उसके बाद आप लोगों को मैं चेक करके दिखाऊंगा ये काम करता है या नहीं।
और उसके बाद यहाँ पर जो ये सभी कनेक्टर है, इस कनेक्टर को यहाँ पर लगाना होगा। ये दोनों स्पीकर का कनेक्टर है, लेफ़्ट राइट, और बीच वाला ये कनेक्टर लाइट का है। तो यहाँ पर सभी कनेक्टर को लगा लेते हैं पहले। ये स्पीकर का कनेक्टर है, ये राइट और ये लेफ़्ट स्पीकर का। और उसके बाद ये दोनों कनेक्टर ये लाइट का है, जो यहाँ पर आरजीबी लाइट लगा रहते हैं ब्लिंकिंग करने के लिए। तो ये सभी कनेक्टर को लगा दिया हूँ। और बाद में ये जो मोटे वाला तार है, ये बैटरी का कनेक्टर है, ये तार का साइज़ थोड़ा मोटा है, तो इस कनेक्टर को भी मैंने यहाँ पर लगा दिया हूँ। अब मैं स्विच को ऑन करूँगा, ये पावर ऑन होता है या नहीं पहले। तो यहाँ पर मैंने स्विच को ऑन कर दिया हूँ, देख सकते हैं ये पावर ऑन हो गया है, इसका साउंड भी आ गया है।
The Bluetooth device is ready to pair.
डिस्प्ले में देख सकते हैं यहाँ पर ब्लूटूथ लिखा हुआ है। अब मैं सर्च करके चेक करके दिखाऊंगा। इस यूएसबी केबल को यहाँ पर चार्जर में लगा दिया हूँ। अब मैं इस चार्जर को पावर सप्लाई दूंगा, यहाँ पर रेड लाइट जलेगा अगर ये चार्ज ले रहा है ये तो। आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना। तो देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा रेड लाइट जल गया है, इस किनारे में देख सकते हैं। तो अभी मैं चार्जर को निकाल दिया हूँ, मेरे हाथ में देख सकते हैं ये चार्जर, ये लाइट बंद हो गया है। फिर से मैं चार्जर को लगाऊंगा तो देख सकते हैं यहाँ पर ये रेड कलर की लाइट जल रहा है थोड़ा थोड़ा। आप लोगों को मैंने पूरा चेक करके दिखा दिया हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं, अब मैंने इसको पूरा फिट कर लिया हूँ ढक्कन को। यहाँ पर अच्छी तरह से रेड लाइट जल गया है। आप लोगों को मैंने पूरा चेक करके दिखा दिया हूँ। अगर इस bluetoothspeaker में Charging Jack ख़राब हो गया है तो, तो आप लोग भी इस वीडियो को देख के इस आइडिया को आसानी से यूज़ कर सकते हो। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना।